आज की सुबा में आपको आज़ाएं आज वकायाभा में स्वागत करते हैं आज एम अराधना में जाने से पहले परमेश्य के वच्ण को पढ़ेंगे आज एन निकाले पहला राजा सत्रा अधाय उसका सोला वच्ण आएजया मिलके परमेश्य ov council को पढ़ेंगे कि कैसे परमेशर आकाल के समय में इस अध्याई में अगर हम देखते हैं या आगे के अध्याई में देखते हैं परमेशर कितने चमतकार कर रहा है हम लोग कई बार ये चीज सोचते होंगे कि क्या परमेशर महामारी के समय में आकाल के समय में परमेशर कुछ कर रहा है क्या यह हमारे पास जैसे परमेशर का वचन कहता है कि उसके वचन के अनुसार परमेशर ने आपके और मेरे जीवन में कही वाईदे दी हैं जो परमेश्र आज भी पूरा कर रहा है जिस समान परमेश्र ने उस अकाल के समय में वो छमतकार किये आज भी परमेश्र कर रहा है हम अराधना में जाने से पहले एक और वचन को पढ़ेंगे आए हम निकाले विवस्ता विवरिन 10 उसका 21 वचन वही तुमारी स्तूति के ईक्वों से देखा है और सच मूझ में हमारा परमेश्र हमारी स्तूति अराधना के योग है कई बार हम लोग चीज़ों को नजर-अंदात कर देते हैं क्यों हमारे जीवन में चीज़े हो रही है पर आपको और मुझे जानना जसरूरी है कि आज भी हमारा परमेश्र मदद कर कि मैं हर चीज के लिए तुझे अधनेवाद देना चाहता हूं आए हम मिलके पर मेशे की आरात्ना करें करने करने वाला खुदा कहकर ना पीछे हटने वाला खुदा उसकी रहमत के गाउ सारे की उसने बृत्यूं पे पाई है जीज के ये शु मेरा जिना कुदा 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 उसके करम से बरे हैं जमी आसमा उसके करम से बरे हैं जमी आसमा उसके पाजल से ही जिना है हम सब यहाँ उसकी खुदरत के गाउ सारे की उसने मृत्यूं पे पाई है जी ये शु मेरा जिना कुदा ये शु मेरा जिना कुदा दर्मत मैं तरे साथ दर्मत ये गेता ब्रभू दर्मत मैं दिर साथ दर्मत मैं दिर साथ दर्मत ये केता ब्रभू तु ने चुड़ाया ना आप से बुलाया तु मेरा है जब तु पाई में चलेगा उंदसा और आग में तु नहीं जलेगा तु नहीं दूबेगा तु कि में दिर साथ दर्मत मैं दिर साथ दर्मत मैं दिर साथ दर्मत ये गेता ब्रभू दर्मत मैं दिर साथ दर्मत मैं दिर साथ दर्मत ये गेता ब्रभू धने बाद दिते हैं परमेशर तेरे उन वाइदों के लिए परमेशर जो तु हमें बार बार याद दिलाता है कि हमें परमेशर किसी बात की किसी बात की चिंता करने की कोई जरूत नहीं परमेशर हम धने वाद देते हैं परमेशर अपनी स्तूती अरादना को ये शुमसी आज हम खुदावन अपने मुखों से खुदावन उठाते हैं सच मुछ में परमेश्य तेरे उस प्यार के लिए हम तुझे धनेवाद देते हैं येश्य मसी ये समय होगा कि हम अपने अवाजों को बुलंद करें और परमेश्य को धनेवाद करें उसके प्रेम के लिए उस वाइदों के लिए जो हमें हमेशा संभालते हैं परमेश होने दे खुदावन तेरी उपस्तिती हर एक को येश्व मसी हम जहां कहीं खुदावन तेरी अरादना कर रहे हैं येश्व मसी हमें वो घेर ले येश्व जीजुस तू प्यारे का सागर सागर दया का तू है तू प्यारे का सागर सागर दया का तू है तेरे प्यार के सागर में हम डुमना चाहते हैं तेरे प्यार के सागर में हम डूबना चाहते है तू प्यार का सागर सागर दया का तू है तू प्यार का सागर सागर दया का तू है गहराई मिले सागर की गहराई मिले आसमा की पर कोई राप ना पाहेगा गहराई तेरे प्यार के पर कोई राप ना पाहेगा गहराई तेरे प्यार के तू प्यार का सागर सागर दया का तू है तू प्यार का सागर सागर दया का तू है परमेश्वर होने पर भी तू वानब रूपदारन किया परमेश्वर होने पर भी तू मान रूपदारन किया प्रभू तेरे इसी प्यार ने हम को दिवाना बनाया तू प्यार का सागर सागर दया का तू है तू प्यार का सागर सागर दया का तू है सच मेश्वर तेरे इस धाया के लिए !' ूं प्रेम के लिए खुदावन हम तुझे धने वाद देते हैं येश्व मसी जैसे तेरा बचन कहता है वरमेश्व भचन सहीदा में की तेरा प्रेम अनमोल है खुदावन और हर मनुष्य येश्य मसी तुझ में शरण पाते हैं परमेशर हम हमारे सारे प्रात्नाने वेदन येश्य मसी हर एक जरूतों को खुदावन हम तेरे समोख लेके आते हैं मेरे पिता परमेशर इस समय के लिए तुझे धनेवाद देते हैं येश्य मसी तेरे प्रेम के ले खुदावन धनेवाद देते हैं येश्व मसी परमेश तेरी उपस्तिती हम सब के बीच में मांगते हैं खुदावन होने देख येश्व मसी तेरी उपस्तिती हम सब को घेर ले येश्व आज परमेश कुछ नया खुदावन हम महसूस करना चाहते हैं येश्व मसी धनेवाद देते हैं येश्व मसी आगे किस समय को तेरे हातों में समर्बित करते हैं इस प्रात्ना को तेरे नाम से मांगते हैं आमेन जैसे कि हम आरादना में बने हुए हैं हम अपनी भेटों को परमेश्य के भवन में लाएंगे और जैसे कि आप स्क्रीन पे दे हुए नंबर को देख सकते हैं, आप पेटीम कर सकते हैं, गूगल पे कर सकते हैं या फिर आप बैंक ट्रांसवर कर सकते हैं और यदि आपके पास इन में से कोई भी सुविदा नहीं है, तो आप अगली पार जब परमेश्य के भवन में आए तो अपनी भेटों को लेकर आ सकते हैं, आए हम अरादना करें पर मुझे पर उब्रेम की सजा, उन्हातों पर ना मेरा लिकां दिको पर प्रेम की सजा, उन्हातों पर ना मेरा लिकां मुझसे प्रेह ये शुने किया है देकर प्राद प्रभु फेसे जी उठा है मुझसे प्रेह ये शुने किया है देकर प्राद प्रभु फेसे जी उठा है तो मैं चला कर काऊंगा सब को ये सुनाऊंगा मुझे रेम ने हर पाया मेरा तीत पीत गया मुझको अजी संदल गया सब कुछ हो गया है निया सब कुछ हो गया है निया सब कुछ हो गया है निया आई हम अपने सरों को चुखाएंगे परमेशन धनेवाद देते हैं आज की समय के लिए खुदावन हर एक भेटों के लिए ये शुमसी जो तेरे भवन में लोगों ने चिराई परमेशन हर एक जीवन को खुदावन हम तेरे हातों में समर्पित करते हैं इस प्रात्ना को तेरे नाम से मांगते हैं आमीं आप सबों को जै मसी की मैं आप सबका स्वागत आज के इस अराद्मा में करता हूं जितने भी लोग इस समय में इस अराद्मा को देख रहे हैं और हमाएं साथ अलग-अलग जगहों से शामिल हैं कि आप सभी मिल करके प्रभू के अरादना कर सकें आप जहाएं कहीं भी हैं प्रियो प्रभू आप सबों को आशिश दे अब प्रभू का अनुगरा आपकी जिन्गी में लगतार होने पाए God is good all the time and all the time God is good परमेश्वर भला है और वो सच मुझ में भला है हम लोग गीद गाते हैं प्रभू परमेश्वर तू भला है तेरी भला ही सदाकी है और हम जानते हैं कि इस समय में जबके हम लोग एक वर्दस्त रास्दी में से गुजर रहे हैं पूरा मानाव समाज एक आजीब से संकट के दौर से गुजर रहा है और कुछ भी हमें समझ नहीं आ रहा है कि कैसे हम जो है इस संकट से निकलेंगे कब जो हमाई जिन्गी वापस पटरी पे आएगी कब दुनिया वापस वैसे ही चलने लगी जिस तरह से 20 मार्च के पहले चल में है कि कब घोशना हो कि कोरोना वाइरस की वेक्सिन डेपलोप हो चुकी है ट्रीट्मेंट इसका मिल गया है पूरे दुनिया बड़े पेस सब्सें इंतिजार कर रही है दुनिया के जो नामी गिरामी लैब हैं उनमें जो सबसे प्रमुख 90 लैप्स जो दुनिया में है इ कि इस काम में लगे हैं चाइना में ही करीब 22 लैप्स हैं दुनिया के जो टॉप लिप्स में आते हैं जो कि इस समय में जो है करोना के वेक्सिन के तलाश में हैं और इस समय में आपके साथ में पहले भी शेयर किया है कि यह जो तराज़ दिया है इसके लिए हम में से किसी न कि हमारी जिन्गी एक दिन एक ऐसे संकट के दौर में आफ फसेगी जहांस पे हम लोग जो है के लिए जीना जो है काफी कठिन हो जाएगा ये संकट का दौर है प्रियो और जबर्दस संकट में इसो हो करके मानो समाज जा रहा है और दुगदाई बात ये है कि आज जब कि साइन्स और टेक्नलोजी चरम पे रहे दुनिया का विज्ञान अपने चरम पर अपने शीर्ष में पहुँच गया है ऐसे समय में हम अपने आपको बिलकुल आसहाय पा रहे हैं और हम लोग कोशिश कर रहे हैं बचने की लागडाउन के माध्यम से सोचल डिस्टेंसिंग के माध्यम से मास्क लगा करके हम लोग घरों में रहे करके इस संक्रमन से बचने का प्रयास कर रहे हैं और ये दौर बड़ा अजीब सा है आप में से बहुत सारे लोग जो हैं उकता गए हैं, बोर हो चुके हैं, फ्रस्टेटेड हैं, निराश भी हैं, डिप्रेशन में हैं कि कब तक हमारी जिन्गी ऐसी रहेगी अर्समय में उनके लिए काफी चुनौती जिनका बीजनेसेस बंद हो चुका है जिनके नौकरियां चले गई हैं, जिनके पास में इंकम के साधन नहीं हैं, वो बच्चे जो अपने एक्जाम्स में अपियर होने वाले थे, वो लोग जिनका केरिया टेक आप होने वाला था, वो लोग जिन्होंने अपने इंटर्व्यूस कम्पलीट करे थे, उनको पोस्टि चाहिए और आज सुबह मैं आपके सन्मुख एक नए आशा के संदेश के साथ में उपसित हूँ आंगरी जी की वो कहावत है जिसे मैं बारबर इस दवरान रिपीट कर रहा हूँ और क्या है वो स्टेटमेंट दूनाट वेस्ट यूर प्राइसिस आप अपने संकट को व्यर् दवाए और यह मेरा स्टेटमेंट है ध्यान पूर्वक सुनेंगे एवरी अपॉजनोटी कम्स विद बंडल्स अपॉजनिटीज हर एक संकट अपने साथ में धेर सारे आउसर लेकर के आता है और जब आप पर मैं इस समय में संकट में फसे में प्रियों आपको और मुझको समझना जरूरी है कि यदि हम लोगों ने साउधानी पूर्वक बहुत हिसाफानी पूर्वक अपनी जिन्गी को बिताई है और हमारे बनाने वाले परमिश्र यहुवा पर भरुसा किया है प्रभियेश्rie-मसी के नाम पर आपने वश्वास किया है और आपने उस नाम के उसर है बहुत सारी चीजों को करने का चाइनीज भाषा में जो क्राइसिस है जो संकट जो शब्द है उसमें दो केरेक्टर होते हैं दो ब्रस स्ट्रोक होते हैं जब वो लिखते हैं चाइनीज में क्राइसिस क्योंकि इस समय में पुरी दुनिया में चाइना चाइना हो रहा ह है और हमारे देश में भी जो है चाइना की चीजे और चाइनीज बातों को ले करके चाइनीज परिस्तितियों को ले करके और उनके जिस तरह से विवाद हमारे साथ में चले उसको ले करके हम लोग जबरदस्ट जो शोक में है और रोश भी है हमारे हिर्देयों में पर उनका आपने है जो एक word है जो crisis के लब बिस्तिमाल कर. जब लोग crisis लिखते हैं तो उसमें दो words होते हैं, दो character होते हैं और पहला जो caracteur होता है, फ़ह होता है वो बताता है danger, जो लिखते है तो पहला जो word आता हूँ, आता है danger, crisis का पेला भाग होता है Chinese भासा में वो होता है danger, अर दूसरा जो word ये दूसरा character जो लिखते हैं, वो होता है opportunity, डेंजर and opportunity, ये जो है Chinese word है, crisis के लिए, कि जब वो लोग लिखते है crisis, तो उसका वो लोग समझ जाते हैं, कि ये जो crisis है, ये जो संकट है, इसमें जोखिम भी है, खत्रा भी है, और सासाथ आउसर भी है, danger and opportunity, और ये आज आज आपके और मेरे लिए भी बिलकुँ सही है, कि आपके मेरे लिए जबर्दस जोखिम भी है, हम अपनी जान भी गवाँ सकते हैं, और सासाथ ये हमारे लिए आउसर भी ले करके आता है, आए प्रभु के वच्चन में देखें, बाइबल में देखें, कि ऐसे परसिती कभी थी क्या, जहाँ पे जोखिम भी था, और मौके भी थे, आउसर भी थे, ये शेक किताब उसका 37 अध्याए, और यहाँ पे लिखा हुआ है, जब हिच्किया राजा ने यह सुना, तब वो अपने वस्तर फाड़ कर और टाट ओड़ कर यवा के भवन में गया, उसने एलिया किम को जो राजगराने के काम पर न्युक था, और शेबना मंत्री को और याजको के पुरोनियों को जो सब टाट होड़े हुए थे, आमवस के पूत्र येशिया नभी के पास भेज दिया, उन्होंने उससे कहा, हिच्किया यो कहता है, आज का दिन संकट और उ उल्हाने और निंदा का दिन है, येशिया 37 सध्या उसका एक से लेकर तिन पत्तक, और यहाँ पे एक परिस्ति पाई जाती, परिस्ति क्या है, जब हिच्किया शाषन कर रहा था, राजा हिच्किया, यहुदा के उपर में, और उसकी जो राजधानी यरुशलिम थी, जानखारी मिलती किस प्रकास से अशूरी लोग जो परोसी देश थे इसराइल के, वे हमला कर देते हैं, वे चारो तरप से घे लेते हैं, और जितने भी गड़ वाले नगर थे, जहां जहां पर फोर्ट्स उनके बने वेते हैं, उन सब को धाने के लिए वो लोग योजना ब कह रहा है कि आज का दिन संकट और उलाने और निंदा का दिन है, क्यों हो कह रहा है, कि संकट के दिन है, वाई, दे ज़े ज़े क्राइस इन जरुषलेम, वाई किंग, ज़े कया, इस अपसेट और डिसपॉंटेट इंफरस्टेट इंडिप्रेस्ट, वेन इस तोड़े इस क्यों हो कह रहा है कि आज का दिन संकट का दिन है, उसका जो बैक ग्राउंड है आपको 36 अध्यावे मिलेगा, कि इस पकार से अशूरी लोग चारो तरफ से घेर लेते हैं इस राज्जी को, और यहाँ पे जो उनका जो नेत था रप्षा के वो घोशना कर रहा है कि तुझे कोई नहीं बचा सकता है, यरुशिलम निस नाबूत होगा, जितने भी लोग राजा हिच्किया के आधिन हैं, वे सब मारे जाएंगे, और यहाँ पे जब आप पूरा 36 अध्यावे पढ़ेंगे, तो आपको जानकारी मिलेगी, कि किस प्रकार से अशूरी लोग से घिर जान प्रकारी मज गई, और यहाँ पर आपको समानता मिलेगी, यह बिब्लिकल जो एक्स्प्रेश्टन है यहाँ पर जो आज जिसमें आपर में घिरे हुए हैं, आप जरूर येश्या के किताब उसका 36 अध्यावे, और यहाँ पर आपको बेक्ग्रांड उप्रिस भूम मिलेग कि यह जो संकट आया है, जिसके बारे में यहाँ पर रजा हिचकिया जो है, परमेश्व के जन यशया से बाते कर रहा है, कि आज का दिन संकट का दिन है, आज का दिन संकट का दिन है, संकट का दिन है, यह उलहाने का दिन है, यह निंदा का दिन है, घवराट है, निराशा ह और ऐसे लगरा मानों की परमेशों ने छोड़ दिया है तो इस समय ये दि आप भी ऐसे ही मैसूस करते हैं कि घबराट है, निराशा है, जबरतस फ्रस्टेशन है दिशा हिंदा है, दिखाई निदर के अब क्या होगा अगे और आप चिंता के ग्रसित हैं इस समय में अपने बच्चों को लेकर के उनके भविश को लेकर के परिशान है क्योंकि जशन का दौर खत्म हो चुका है, सेलेब्रेशन्स रुख चुके है जिन्गे में कहीं भी एक्साइटमेंट दिखाई नहीं दे रहा है जब भी पेपर उठाईए, जब भी निउस चैनल्स खोलिये आपको जो भी बातें दिखाई देती है, जो भी बातें समचार गर्पे सुना जाती है वो सब दिलों को तोड़ देती है दिल हमारा रोज तूट रहा है क्योंकि संकट से आप और मैं गिरे हुए है क्राइसिस आलबिस कमस देंजर संकट हमेशा जोखिम हमारे ले ले करके आता है पसां साथ आउसर भी वो ले करके आता है आईसी कान से जो मेरा स्टेटमेंट है वो यही है एवरी क्राइसिस कमस दे बंडल सप पॉचिनिटीज हर एक संकट अपने साथ में धेर सारे आउसर ले करके आता है और यहाँ पे क्या हो रहा है राजा हिचकिया परमेश्र के जन यश्रे के साथ में बैठ करके बाते कर रहा है मंत्र ना कर रहा है और यहाँ पे परमेश्र के छुटकारे को जो है देखने का वक्त आ गया है जब जब संकट हमारी जिन्गी में आता है तब तब हमारे पास आउसर होता है कि हम परमेश्र के नजदिक जाए उस महा सामर्थी परमेश्र के चर्णों में जाए और उससे हम लोग कनेक्ट हों दुआ मांगे कि प्रभू तू हमें बचा ले गाड सेव अस हम लोग आज सहाए है आप हमें बचा लीजिए यह हमारी दुआ हो जाती है अउसर क्या है आपके पास में जब किसना संकट आया है कनेक्ट बैक टू गाड आप परमेश्वर यहवा से वापस पुना जुड़िए वापस पुना जुड़िए डिस्कवर रिलेशन्शिप इत्हीं उसके साथ में संबंदों को आप खोजिए आज यसा मैंने पहली भी कहा है कि हर एक मनुष्व के दिल में चाए वो हिंदू हो हर एक मनुष्व के हिर्दे में परमिश्व के अकार का एक खाली स्थान है इस समय में आप कोई भी जाती भाष्रा के हो कोई भी रूप रंग के हो कोई भी जगा में रहते हो प्रियों आपके पास आउसर है कि उस सच्चे और जीवित परमेश्र को ढूंड लें उसको ढूंड लें उसको पहचान लें उसके नस्दिक आ जाएं और आप कभी न कहें कि ये धर्मों के बारे में बात कर रहे हैं पास्टर आप मैं धर्मों के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ मैं परमेश्र के बारे में बात कर रहा हूँ जिसने आपको और मुझको अपने सरुप में बनाया है आप उस परमेश्र को ढूंड़िए आप उससे जुड़िए क्योंकि परमेश्र के पास में आने के लिए आपको विश्वास जरूरी है और मैंने पहली भी कहा है कि जिस परमिश्वर मैं प्रचार कर रहा हूँ वो इश्वरों और देवताओं से और दुनिया के जितने भी लोग जिनोंने इनकार निशन लिया है, आउतार लिया है उन सबसे भिन है वो परमेश्वर हर एक मनिश्वर का बनाने वाला है अब बेपना महबबत करता है तो यदि आपके पास जो भी जानकारी है उसको थोड़ा सा फैलाईए और समझिए कि परमेश्वर कौन है Who is God? His design, His pattern, His character His nature, you need to understand अब परमेश्वर के बारे में दिया आपको कहीं जानकारी मिलेगी प्रियों तो वो जो है बाइबल में मिलेगी You need to read the word of God अब आपका है पास्तर कि बाइबल को पढ़ना है इसका मतलब Christianity मैं हमेशा कहता हूँ कि मसीहत कोई धर्म नहीं पंत परमेश्वर के साथ में रिष्टा है और हर मनुष का स्वागत है कि वो परमेश्वर के उस रिष्टे में आ जाए क्योंकि आपके दिल में परमेश्वर के अकार का छिद्र है खाली पन है, खाली स्थान है, वेक्यूम है जब तक वो परमेश्वर आके उसे भण नहीं रहेगा आप बैचेन रहेंगे, आप परिशान रहेंगे, आप निराश रहेंगे जरुत इस बात की है कि आप उस परमेश्वर को जाने और उसको जो है पैचान ले तो इस क्राइसिस में संकट के समय में आपको करना क्या है आपके पास आउसर है कि आप अपने स्विष्ट करता से आप मुलाकात करने चैया आप किसी भी धरम जाती भाशा या किसी भी देश में पैदा क्यों ना हुए हो आपके लिए एक आउसर है कि आप उस परमिश्र को पहचाने जो कि आपका है किसे ध्रम्य जाती का नहीं है किसी संप्रदाय का वो नहीं है पर तो सब मनुश्यों का परमिश्र है No, your creator God, you have a great opportunity right now आप अपने परमिश्र को जानिए ये बहुत अच्छा आउसर आपके पास है No, opportunity आपके लिए क्या है आपके पास में एक opportunity है कि आप अपने स्वाइं को discover करें अपने स्वाइं को आप जो है जान लें आउसर आपके पास में है कि आप अपने स्वेंग को पचाना है कि आप कौन है आप कौन है आप किस प्रकार से अन्नी जन्तुओं से भिन है आपके पास आउसर है कि आप चुप-चाप एक कोने में बैठ जाए और सोचना शुरू करें क्यों क्यों कि अब पहले जैसे आपके पास में फोन काल्स नहीं आते अब आपको बिजनेस मेंटिंग्स नहीं करनी है अब आपको सेल्स के लिए नहीं जाना है अब आपको सेमिनार्स नहीं अटेंड करना है अब आपको पहले जैसे भागम दौर नहीं करनी है आपको यात्राय नहीं करनी है जिन्दगी अभी रुक से गई है जिन्दगी शांत से हो गई है और आपके लिए जरूरी है प्रियों कि आप इस समय में आप इस समय में अपने जिन्गी को पहचान सकें discover yourself आप अपने जिन्गी को पहचाने आप कौन है have you given time to yourself क्या आपने अपने जिन्गे में अपने स्वाई को समय दिया है जब हम चोटे बच्चे थे थे था हमने अपना अपना मेगजिमम समय अपनी पढ़ाई अपनी इस्टडी को दिया है जब हम बड़े हो गए तो हम लोग ने अपने career को अपना समय दिया है हम लोग जो कमाना, जो शुरू किया, जो business, जो website में, जो नौकरी में लग गए, उसको हम लोग ने समय दिया है We have given our time to put a great foundation by taking great education Second comes, we have focused our life on career We have given maximum time to all these two things अब उसके बाद में जब हमारी शादी हो गई तो शादी के बाद में हम लोगों ने अपने रिष्टों के लिए समय दिया है समय दिया है, क्यों कमा रहे हैं आप आप में जबहुत से लोग कहते हैं, भाई मेरे बच्चे हैं, भाई मेरे बीवी है और आपने जबर्दस समय उनके लिए दिया है आप एक जिम्मिदार विखती है इस तिरियां कहिए सकती है, महिलाए कहिए सकती है, बहने कहिए सकती है कि हम लोगों ने अपने हजबन रब बच्चों के लिए अपना समय दिया है आपने उनके लिए जबर्दस समय दिया है एस समय हैं कि अब आप अपने जिंद्गी को पैचाने discover yourself तीर प्रशन पूछिए अपने स्वाई से मैं कौन हूँ? मैं कौन हूँ? और मैं कहां से आया हूँ? पूछिए प्रशन इस बात को मैं कौन हूँ और मैं कहां से आया हूँ? यह पहला प्रश्ण है आपका नमबर दो मैं क्यों इस दुनिया में हूँ ? मैं क्यों इस दुनिया में हूँ ? नमबर तीन मैं कहान जाओंगा मरने के बाद मेरी जिन्द की इस दुनिया से समाप्थ होगी चाहे कोरोना वाइरिस Detroit से कारण से चाहिए हार्ट अटेक के कारण से, चाहिए कोई बीमारी के कारण से, चाहिए किसी भी कानवश, एक दिन हमें से प्रते को इस दुनिया को छोड़ों करके जाना है, तो कहां जाना है, हम लोग किधर जाएंगे, क्या हम लोग जानते हैं, कि हम लोग की destiny या हम लोग का अंतीम स्थान क्या है अम लोग जानना जरूरी प्रियों तो ये समय हैं कि आप इस बात को पैचाने अगले हपते जब मैं रईवार को आपके बीच में होंगा तो मैं इन तीनों प्रश्णों के उत्तर को ले करके आपके सामने उपसित होंगा Every crisis is great opportunity Dean Christianity हर एक संकट आपके लिए एक अच्छा आउसर है कि आप अपने स्रिष्टी करता को पैचाने हर एक संकट आपके बीचाने आपके लिए आफके सवय को जाने अपनी इस समय में इस प्रभुजी अरहत ना में शामिल है इसे देख रहे हैं आप उनको अपनी आशिशों से भरे बरकतों से भरे प्रभुजी ये आने अलहपता हरेक लिए बहतरीन हफता हो प्रभुजी और हम सब प्रभुजी धीरसे इंतिजार करें और आपको ढूने प्रभु के अनुगरा में आप नियंतर आगे बढ़ते रहें, आप जब भी निकले घर से, मास्क जरूर लगाएं, अपने हाथों को बार बार सेनेटाइस करें, सोशल डिस्टेंसिंग करें, और कोशिश करें कि आप भीण में आ जाएं, प्रभु आपके हिफासत करें, अब हमारे परमेशा पिता का प्रेम प्रभी एशो कृष्ट का अनुगरा पोईतरात्मा के शांते सा भागिता, हम सबों के दुबरा मिलने तक प्रतिक के साथ बने रहें, आमें, आप सबों को जय मर्सी की जै मसीगी, हम आशा करते हैं कि हमारी ओन्लाइन सर्विस के दुद्वारा आपको आशिश मिले, और आप हमारे साथ पहली बार जुड़े हैं, तो हम चाहेंगे कि डिस्क्रिप्शन में आप दीवे लिंक पर क्लिक करें, अपनी कॉंटक्ट इंफॉ आप उसमें भरे, जिससे हम आपके साथ संपर कर सकें, और आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, शेर कर सकते हैं, और परमिश्र के बचन के दौरा आशिश पाएं, और हम एक बार फिर से जोड़ेंगे अगले हफ़ते, धन्यवाद, परमिश्र आप आप वाश इस ते,